हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे जो Aditya L1 मिशन जाना है। तो अभी समझिए कि चंद्रयान मिशन गया था, उसके बाद अभी Aditya L1 मिशन जो जाने वाला है, तो ये सूर्य का जो है ये स्टडी करेगा। तो इसके बारे में मैं आपको टोटल चीज़ें बताऊंगा और इसमें बहुत सारी क्वेश्चन है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। जैसे एल वन पॉइंट क्या है, तो एल वन मतलब कि समझिए एल वन है, एल टू है, एल थ्री, एल फाइव है। तो ये सब पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगा कि ये सब चीज़ें क्या है। तो ये पॉइंट है एक समझिए सिंपल सा, मतलब कि वहाँ पे ग्रेविटी मतलब बराबर होती है पृथ्वी और सन की। तो ये सब कुछ पॉइंट है वहाँ पे, मतलब कोई भी सैटेलाइट या फिर जो आप समझिए रोवर छोड़िएगा तो वो वहाँ पे जाके स्टेबल रह सकता है और वो स्टडी कर सकता है। तो ये सिंपली पॉइंट है, तो ये भी मैं आपको बताऊंगा और इसका उद्देश्य क्या है, टोटल चीज़ें हम इसमें देखेंगे। तो बस आप पूरी तरह से इस वीडियो को देखिए तो आपको पूरी चीज़ें पता चल जाएंगी। तो ये समझिए जो Aditya L1 मिशन है तो ये पी एस एल वी से छोड़ा जाने वाला है। P S L V, G S L V ये सब जानते हैं आप लोग। तो G S L V, P S L V तो ये लॉन्च व्हीकल है। लॉन्च व्हीकल मतलब इसमें जो है ये समझिए कि जो रोवर और जो भी मतलब समझिए रोवर जैसा होता है, रोवर उसको बोलते हैं, तो वो जाता है और वहाँ पे स्टडी करता है। तो इसमें मतलब समझिए कि और सात इसमें पेलोड को छोड़ा जाएगा, समझिए सात पेलोड रहेगा जो कि स्टडी करेगा और मतलब जगह जगह पे ये जाके स्टेबल हो जाएगा और वहाँ से मतलब स्टडी करेगा जो सन है। तो अब हम इसमें क्वेश्चन को कुछ देख लेते हैं, उसके बाद इसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो पहला नंबर की ये जो है समझिए, तो इसको भेजा क्यों जा रहा है, तो इसमें पहला क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो ये क्या सूर्य पे जाएगा, मतलब इसमें बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है और बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन भी है कि क्या ये सूर्य पे जाएगा, क्योंकि सूर्य का देखेंगे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा और डिस्टेंस भी आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है। लगभग मान के चलिए कि डेढ़ सौ मिलियन का मतलब कि यहाँ से डिस्टेंस है पृथ्वी और सन के बीच में, और मतलब डेढ़ सौ मिलियन मतलब समझिए कि पंद्रह लाख करोड़ मतलब कि समझिए कि डिस्टेंस है यहाँ से, तो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है। और हम ये मतलब समझिए कि भेजने कहाँ तक वाले हैं, समझिए ये जो Aditya L1 मिशन है तो ये हम मात्र समझिए डेढ़ मिलियन दूर ही भेजेंगे। तो डेढ़ सौ मिलियन का डिस्टेंस है अगर सन और फिर देखेंगे तो फिर वहाँ पे जो पृथ्वी है इसका डिस्टेंस डेढ़ सौ मिलियन है, मतलब समझिए कि पंद्रह लाख करोड़ किलोमीटर का डिस्टेंस है। लेकिन हम भेज कहाँ पे रहे हैं, तो भेज रहे हैं एल वन जो मिशन है, तो ये लैग्रेंजियन जो पॉइंट है समझिए वहां पे हम भेज रहे हैं। तो इसकी जो डिस्टेंस है समझिए तो ये लगभग डेढ़ मिलियन डिस्टेंस है। तो जो पृथ्वी और मतलब सन की जो डिस्टेंस है उसके वन परसेंट के दूरी पे ही हम भेज रहे हैं समझिए। तो अभी सन बहुत दूर रहेगा तो वहां पे हम भेज रहे हैं समझिए, बहुत मतलब कि समझिए बहुत कम डिस्टेंस है सन से, तो मतलब वहीं पे हम भेज रहे हैं। सौ मिलियन मतलब समझिए कि दूर पे है जो सन है, लेकिन हम भेज कहाँ पे रहे हैं, तो डेढ़ मिलियन दूर पे ही इसको एल वन पॉइंट पे हम जाके वहाँ पे विस्थापित करेंगे और वहां से समझिए कि ये जितनी भी है स्टडी करेगा। तो ये सन पे नहीं जाएगा, क्योंकि सन का आप जानते हैं एक तो डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है उतना, और उसके बाद टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पे कोई भी चीज़ें जाना बहुत मुश्किल है। और समझिए कि इसके पहले आप लोग ये भी क्वेश्चन होगा कि इसके पहले कोई गया है कि नहीं, तो इसके पहले भी जा चुका है बहुत सारा लोग, मतलब कि सन की स्टडी के लिए बाईस सौ लगभग मतलब कि लगभग बाईस जो समझिए कि ये मिशन भेजे जा चुके हैं। और उसमें सबसे पहले यूएस मिशन भेजा था, फिर देखेंगे जर्मनी ने भी भेजा था, और लगभग उसके बाद देखेंगे ईयू जो यूरोपियन यूनियन है उसने भी भेजा था। तो ये लगभग लोग स्टडी कर चुके हैं, 22 मिशन भेजा गया था जिसमें से एक मिशन फेल हो गया है। और ये भारत का जो आप देखेंगे तो ये पहला मिशन है, ये भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये एक क्वेश्चन था कि ये सन पे जाएगा कि नहीं, तो ये सन पे नहीं जाएगा, ये समझिए एल वन पॉइंट है वहां पे जाएगा। और इसमें आप दूसरा क्वेश्चन देख सकते हैं, तो दूसरा क्वेश्चन लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं कि एल वन पॉइंट पे ही क्यों रखा जा रहा है, जब L one, L two, L three, L five है तो मतलब एल वन पे ही क्यों रखा जा रहा है। तो एल वन और ये पहला नंबर आप पॉइंट समझ लीजिए, L one, L two, L three ये है क्या, तो ये समझिए ये पांच पॉइंट है। मतलब यहाँ पे जो ग्रेविटी रहती है और ये पृथ्वी की लगभग मानी जाती है बराबर हो जाती है, तो वहाँ पे कोई भी चीज़ों को आप स्थापित कर मतलब कि वहाँ पे आप रख देते हैं, समझिए जो भी समझिए रोवर जाएगा हमारा वहाँ पे रहता है तो वहाँ पे आराम से वो टिक पाएगा, इसलिए वहाँ पे रखा जा रहा है समझिए। तो ये जो मिशन जाएगा यहाँ पे समझिए एल वन पॉइंट इसीलिए चुना गया है ताकि जो चौबीसों घंटे है उसकी स्टडी कर सके। ये मतलब बिल्कुल डायरेक्शन में है, सीक्वेंस में समझिए सन के, तो इसीलिए रखा गया है क्योंकि 24 घंटे यहाँ पे ये स्टडी कर पाएगा, इसलिए एल वन पॉइंट को ही चुना गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मैंने अभी पिक्चर लगाया है तो इसमें L one, L two, L three, L four, L five point आपको दिख रहे हैं। तो ये पॉइंट है जहाँ पे जाके मतलब समझिए कि जो हमारा लॉन्च व्हीकल है वहाँ पे विस्थापित कर देगा और वहीं पे वो रख के स्टडी करेंगे। तो अब इसमें तीसरा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, जब हम सूर्य पे नहीं भेज रहे हैं तो लोगों का मतलब पूछना है अगर सूर्य पे नहीं भेजा जा रहा है समझिए जो भी रोवर है, जो समझिए कि सैटेलाइट जो सात पेलोड है, समझिए पेलोड होता है उसको पेलोड बोलते हैं, रोवर पेलोड बोलते हैं। तो समझिए वो जो सात पेलोड है तो समझिए फिर हम मतलब कि धरती से ही क्यों नहीं यहाँ पे स्टडी कर ले रहे हैं, जब हमें मतलब समझिए सूर्य पे जाना ही नहीं है, एक परसेंट ही डिस्टेंस हम मतलब सूर्य से सन के तरफ कर मतलब पृथ्वी से सन के तरफ कर रहे हैं, तो फिर एक परसेंट डिस्टेंस कर रहे हैं तो हम क्यों नहीं यहाँ से ही कर ले रहे हैं पृथ्वी से। तो ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये समझिए मतलब कि पृथ्वी का जो वातावरण होता है समझिए, जो ग्रेविटी फील्ड होती है, जो वातावरण होता है, जो सुरक्षा कवच होती है, तो बहुत सारे जो सन स्पॉट निकलते हैं वो पृथ्वी के सतह पे नहीं आ सकते हैं समझिए। वो जो वातावरण होती है वो समझिए कि एक मतलब कवच का काम करती है। तो बहुत सारे जो रेडिएशन है, बहुत सारी लाइटें हैं, बहुत सारी जो समझिए कि बहुत सारी मतलब चीज़ें आती हैं रेडियो एक्टिव जो किरणें होती हैं वो पृथ्वी पे नहीं आ सकती हैं। इसीलिए हमें क्या हो करना पड़ रहा है इसके, तो पहला नंबर पृथ्वी का जो ग्रेविटी फील्ड है इससे बाहर निकलना पड़ रहा है। वातावरण जो भी है समझिए कि बहुत सारे लेयर है उसमें, ट्रोपोस्फेयर आप देखेंगे मतलब बहुत सारा पांच लेयर है समझिए, तो क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ये सब चीजें हैं, तो इनसे बाहर निकलने पे ही समझिए स्टडी की जा सकती है। इसलिए ग्रेविटी से और पृथ्वी के वातावरण से बाहर निकली जा रही है, क्योंकि जो भी लाइट रेडियो एक्टिव किरणें आएंगी उसका हम अच्छे से स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि बाहर ही वो मिलेंगी, क्योंकि अंदर पृथ्वी आने नहीं देती है, मतलब वातावरण जो होती है वो आने नहीं देती है। तो समझिए यहाँ पे स्टडी आप नहीं कर सकते, इसीलिए हमें बाहर जाना पड़ रहा है वातावरण से। मतलब ये जितने भी समझिए कि हमारे पेलोड है, सात पेलोड हैं, इसको बाहर भेजना पड़ रहा है। तो ये आंसर है इसका कि हम पृथ्वी से ही नहीं कर पा रहे हैं। और इस पे कौन कौन जा चुका है समझिए, तो ये मैंने आपको बता ही दिया, ये भी क्वेश्चन रह रहा था कि पहले कौन कौन जा चुका है, तो यूएस भी जा चुका है, बाईस मिशन अभी तक भेजे जा चुके हैं, जिसमें जर्मनी भी भेज चुका है और यूरोपियन यूनियन भी भेज चुका है, लेकिन ये भारत का पहला मिशन है। तो इसमें सात जो है समझिए कि पेलोड को भेजा जाएगा और सातों ये अलग अलग दिशा में अच्छे से स्टडी करेंगे इसका। तो अब हम देखते हैं कि मतलब कि समझिए सन के बारे में थोड़ा सा आपको जान लेना चाहिए। तो जैसे पृथ्वी समझिए कि लेयर में बटी हुई है, आप देखेंगे कि आउटर लेयर है, इनर लेयर है, कोर है समझिए, मेंटल कोर है, आउटर कोर, इनर कोर, तो बहुत सारी चीज़ों में मतलब कि ये बटा हुआ है समझिए। पृथ्वी भी देखेंगे लेयर, तो जैसा प्याज होता है समझिए, प्याज को छीलिएगा तो वैसे ही पृथ्वी होता है, तो वैसे ही समझिए सन होता है, तो सन का भी समझिए ये लेयर में बटा हुआ है। तो जो सबसे ऊपरी जो है हमारा समझिए, वहाँ पे माना जाता है कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, लेकिन पृथ्वी में माना जाता है कि नीचे जो है ये समझिए कोर में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर है। लेकिन अब सन में क्या होता है कि कोर में बोला जाता है कम टेम्परेचर है, जो आउटर समझिए कि कोर है, मतलब कि क्रस्ट बोलते हैं समझिए, जैसे पृथ्वी का आप देख सकते हैं, तो उसको बोलते हैं कि कोरोना बोलते हैं समझिए, जो सन का आउटर है मतलब कि सबसे बाहरी परत, तो उसको बोलते हैं हम कोरोना। तो उसमें बोला जाता है कि सबसे ज़्यादा टेम्परेचर है और वहाँ से समझिए कि लपटें निकलती हैं, जैसे आग जलता है तो लपटें नहीं निकलती, वैसे निकलती हैं। और वो समझिए कि पृथ्वी पे जितनी भी सामानें चलती हैं, जैसे टीवी हुआ, जितनी भी फ्रीक्वेंसी से चीज़ें चलती हैं, तो उनको परेशानी बाधित करती हैं। तो ये सब का भी अध्ययन हमें करना है समझिए आउटर कोर का ही, और उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। तो सबके कोर में टेम्परेचर ज़्यादा होता है, तो देखेंगे सन का जो समझिए वो कोरोना है बाहरी परत, उसमें ज़्यादा टेम्परेचर है, तो उसका अध्ययन किया जाना है समझिए। ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो जा रहा है और ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो जा रहा है। तो ज़्यादातर आप देखेंगे कि मतलब ज़्यादातर हम मतलब तारे जो होते हैं समझिए, स्टार होता है तो उसका अध्ययन नहीं कर सके हैं। और ये स्टार ही है जो हमारा मतलब सन है समझिए, तो ये पृथ्वी का सबसे नज़दीकी जो माना जाता है स्टार माना जाता है। तो इसके अध्ययन से हमें पता चलेगा, एक तो स्टार के बारे में सबसे ज़्यादा मतलब अनुभव हो सकेगा भारत को, और उसके बाद स्टार का जब हमें पता चलेगा तो मिल्की वे में स्टार होता है, आपको देखने को पता चलेगा। तो मिल्की वे बहुत सारी आकाश गंगाएं हैं, उसमें बहुत सारे स्टार होते हैं, स्टार होते हैं, तो उसके आसपास बहुत सारे मतलब सोलर सिस्टम होते हैं। तो इसके बारे में हमें पता चलेगा, एक तो मिल्की वे के बारे में भी पता चलेगा, और जो ये समझिए सन है हमारा, तो ये सबसे नज़दीकी स्टार है, तो इसके बारे में भी पता चलेगा। इसलिए भी ये मिशन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जा रहा है। और अगला जो इम्पोर्टेंट है समझिए, तो जो स्पेस होता है, मतलब कि स्पेस में आप देखेंगे बहुत सारा सैटेलाइट छोड़ा जाता है, तो स्पेस जो समझिए सेंटर है बहुत सारे, तो अब बहुत सारा विस्फोट होता है देखेंगे सन में, और वहाँ से बहुत सारी रेज निकलती है, लाइटें निकलती हैं समझिए, बहुत सारा रेडियो एक्टिव जो किरण होता है वो निकलता है, और जितनी भी स्पेस में चीज़ें समझिए सैटेलाइट वगैरह होती हैं तो उसमें दिक्कत पैदा करती हैं। तो इसका भी स्टडी करने के लिए इसे यहाँ पे मतलब कि भेजा जा रहा है, तो कम्युनिकेशन हमारा स्थापित हो पाएगा अच्छे से, जितने भी सैटेलाइट वगैरह हैं, तो इसलिए भी ये भेजा जा रहा है मिशन कि उसका स्टडी किया जा सके आखिर में ऐसा होता क्यों है। और अगला जो आप देखेंगे मतलब कि क्यों किया जा रहा है, तो मैग्नेटिक जो फील्ड होता है समझिए, तो ये अध्ययन हम लैब में नहीं कर सकते हैं उसके मैग्नेटिक फील्ड का कि कितना मैग्नेटिक फील्ड है, विस्फोट कितना है, तो ये सब चीज़ें हम समझिए लैब में नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सैंपल वगैरह तो ऐसा है नहीं कि सन का सैंपल ले जाइएगा, जैसे कि देखेंगे चांद का सैंपल आ जाता है, पत्थर वगैरह, लेकिन यहाँ पे आप समझिए सैंपल नहीं लिया जा सकता है सन का। तो अब हमें जो समझिए आर्टिफिशियल लैब बनाना पड़ता है। तो ये जैसे पृथ्वी के ग्रेविटी से बाहर निकलिएगा तो उसको हम समझिए आर्टिफिशियल लैब मानते हैं उसके बाद के एरिया को, और वहाँ से ही समझिए कि हम सन का जितना भी स्टडी है वहाँ पे कर सकते हैं। तो इसीलिए ADITYA L1 जो मिशन है इसलिए भी देखेंगे वहाँ पे भेजा जा रहा है ताकि हम ये सब चीज़ों का पता कर सके वहाँ। और इसमें देखेंगे तो ये जो समझिए कि बहुत सारा इसमें पेलोड है, तो पेलोड में बहुत हाई रेजुलेशन कैमरा लगाए गए हैं, जिससे होगा क्या कि ये बहुत सारी उसकी पिक लेगा, नज़दीक से पिक लेगा और बहुत अच्छी पिक लेगा। तो इससे भी हम स्टडी करेंगे जितने भी समझिए कोरोना है, जो समझिए कि आउटर को मतलब कि समझिए ये कोर है, कोर तो नहीं है, कोर बीच को बोलते हैं, तो ये समझिए क्रस्ट है, तो इसका फिर अध्ययन करेगा। समझिए जो कोरोना बाहरी सबसे परत है देखेंगे सन का, तो उसमें बहुत सारी पिक्चर लेगा ये, और पिक्चर लेगा फिर उसका स्टडी किया जाएगा, और वो फिर देखेंगे कि बहुत सारा वहाँ से जो है समझिए कि वो जो आग से समझिए जल के निकलता है वैसे निकलता है चीज़ें, तो वो पता चलेगा कि आखिर में इतना समझिए टेम्परेचर है कहाँ है, किस लिए, ये पता चलेगा वहाँ पे। और ये 2 सितंबर को भेजी जा रही है, तो इसलिए इम्पोर्टेंट हो जा रही है ये चीज़ें। तो ये समझिए अब ये जाएगा कैसे, तो जाएगा देखेंगे जैसे चंद्रयान पे गया था, मतलब समझिए जो हमारा ये रोवर था, तो वैसे ही ये भी जाएगा। तो ये अंडाकार पृथ्वी का गोलाकार मतलब करते हुए देखेंगे कि फिर वहां पे जाके स्थापित हो जाएगा जहाँ पे एल वन पॉइंट है वहां पे। और ये फिर जाके वहां पे सन का तापमान, जो टेम्परेचर है, जो रेडियो एक्टिव किरणें निकलती हैं, ये सब जितनी भी चीज़ें हैं टोटल चीज़ें ये मैंने आपको बता दिया सीक्वेंस में ही, ये सब चीज़ों का अध्ययन करेगा और अध्ययन करके समझिए कि पृथ्वी को यहाँ पे सभी चीज़ें बताएगा। तो ये पूरा क्वेश्चन था जो मैंने आपको बता दिया। ओके गाइस, थैंक यू, और अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक।